नितिवचन अध्याय तीस याके के पुत्र आगुर के प्रभावशालिवचन उस पुरुष ने इतियल और उकाल से यह कहा कि निश्च मैं पश्यु सरीखा हूं, बरन मनुष्य कहलाने के योग्य भी नहीं, और मनुष्य की समझ मुझ में नहीं है, और न मैंने बुद्धी प्राप्त की है, और न परम पवितर का ज्यान मुझे मिलता है, कौन स्वर्गे में चड़ कर फिर उतर आया, किसने वायू को अपनी मुठी में बटोर रखा है, किसने महासागर को अपने वस्तर में बांध लिया है, किसने पुत्वी के सीवानों को ठहराया है, उसका नाम क क्या है, और उसके पुत्र का नाम क्या है, यदि तू जानता हो, तो बता, परमेश्वर का एक-एक वचन ताया हुआ है, वह अपने शरनागदों की ढाल ठहरता है, उसके वचनों में कुछ मत पढ़ाना, ऐसा न हो कि वह तुझे डाटे और तू जुटा ठहरे, मैंने तु जुटी बात मुझसे दूर रख, मुझे न तो निर्धन कर और न धनी बना, प्रति दिन की रोटी मुझे खिलाया कर, ऐसा न हो कि जब मेरा पेट भर जाये, तब मैं इनकार करकी कहूं कि परमेश्वर यहोवा कौन है, वह अपना भाग खोकर चोरी करूं, और अपने परम परमेश्वर का नाम अनुची तरीती से लू, किसी दास की उसके स्वामे से चुगली न करना, ऐसा न हो कि वह तुझे शाप दे, और तू दोशी ठैराया जाए, ऐसे लोग है जो अपने पिता को शाप देते है, और अपनी माता को धन्य नहीं कहते, ऐसे लोग है जो अपन धन्य दुरिष्टी में शुद्ध है, परंथु तो भी उनका मेल धोया नहीं गया, एक पिढ़ी के लोग ऐसे है, जिनकी दुरुष्टी क्या ही घमन से भरी रहती है, और उनकी आखे चड़ी हुई रहती है, एक पिढ़ी की लोग ऐसे है, जिनके दात, तलवार और उनकी डाढ़े छुरिया है, जिससे वे दिन लोगों को पृत्विपर से और दरिद्री को मनुश्यों से मिटा डालते हैं। जैसे जो की दो बेटिया होती है, जो कहती है दे दे, वैसे ही तीन वस्तुए है, जो तुरुप्त नहीं होती। बरन चार है, जो कभी नहीं कहती बस। अधोलोक और बांच की कोक। भूमी जो जल पीपी कर तुप्त नहीं होती। और आग जो कभी नहीं कहती बस। जिस आग से कोई अपने पिता पर अनादर की दुरुष्टी करे और अपमान के साथ अपनी माता की आग्या नमाने, उस आग को तराई के कववे खोद खोद कर निकालेंगे और उकाप के बच्चे खाडा लेंगे। तीन बाते मेरे लिए अधिक कठिन हैं, बरन चार है, चो मेरी समझ से परे हैं। सही नहीं जाती, दास का राजा हो जाना, मूड का पेट भरना, गिनवनिस्त्री का ब्याह जाना, और दासी का अपनी स्वामीनी की वारिस होना, पृत्वी पर चार छोटे जनतु है, जो अत्यंत बुद्धिमान है, चुटिया निरबल जाती तो है, परंतु धुपकाल में अपनी बोजन वस्तुया बटोरती है, शापान बली नहीं जाती, तो भी उनकी मांदे पहाडों पर होती है, टिडियों के राजा तो नहीं होता, तो भी वे सब की सब दल बांध बांध कर पयान करती है, और छिपकली हाथ से पकड़ितो जाती है, तो भी राजभहनों में भी रहती है, तीन सुंदर चलने वाले प्राणी है, बरंचार है, जिनकी चाल सुंदर है, सिह, जो सब पश्यों में पराक्रमी है, और किसी से डर नहीं रखता, और किसी से डर से नहीं हडता, शिकारी कुत्ता और बकरा और अपनी सेना समेत राजा हेदितु ने अपनी बढ़ाई करने में मूडता कि वह कोई बुरी युक्ति बांधी हो तो अपने मुह पर हाथ धर क्योंकि जैसे दूद के मतने से मक्षन और नाक के मरोडने से लोहू निकलता है वैसे ही क्रोध के बढ़काने से जगणा उत्पन्न होता है